चूँकि ऊँचे स्तर के लोग, जब अखिल भारतीय स्तर के लोगों ने मुझसे संपर्क किया और ये कहा कि जो है आप टिकट वापस कर दो, तो मैंने कहा ये तो लोकतंत्र के लिए भद्दा मजाक है और आपने कहा ऐसे कैसे दिया कि मैं टिकट वापस कर दूं। आपने मुझे कोई सम्मान नहीं दिया पैंतीस वर्ष में, और मुझे कोई अगर सम्मान दे रहा है, बहन जी ने मुझे टिकट दिया, तो आप ये कह रहे हो कि टिकट वापस कर दें, ये संभव नहीं है भाई साहब। और मुझ अपनी बात वापस लीजिए, मैं भारत मैं बहुजन समाज पार्टी का प्रत्याशी हूँ, लड़ूंगा और जीत करके संसद में जाऊंगा, तब आपसे मिलूंगा। तो ये सब बातें हुई, लेकिन उसके बाद उसी के दो एक घंटे डेढ़ घंटे बाद पता लगता है कि बहन जी के ऊपर ऐसा दबाव पड़ा कि बहन जी ने मेरा टिकट काटा और आकाश आनंद को सारे पदों से मुक्त कर दिया।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आशीष चित्रांशी और आप देख रहे हैं the news launcher. 20-25 सालों में पहली बार मैं अपने गृह जनपद में, अपने शहर में पत्रकारिता के लिहाज से निकला हूं। वैसे कभी कभार आना जाना होता रहा है और जैसे ही मैं अपने गृह क्षेत्र में पहुंचा तो मुलाकात उस शख्स से हुई जिससे मैं आपका अभी तारुफ करवाऊंगा। एक जमाना था जब बागी, जब जेहन में आता था, कान में बागी शब्द आता था तो सम्मान बढ़ जाता था। आज के दौर में बगावत गुनाह हो गई है और ये हिम्मत कोई कर नहीं पाता है। तो आज मैं तो कहूँगा शुरुआत में बागी ही कि एक ऐसा शख्स इस दौर की राजनीति में, जब राजनीति में बगावत गुनाह है, राजनीति में अपनी भावनाओं को, अपने विचार को, अपने हक को रखने की आज़ादी गुम होती जा रही है, और खासकर एक पार्टी, भारतीय जनता पार्टी, उस दौर में बस्ती के एक शख्स जिससे मेरी मुलाकात भी पहले नहीं हुई थी, Dayashankar Mishra नाम है, आज मेरे साथ बस्ती में घुसते ही उनकी मुलाकात हो गई है और मेरे साथ मौजूद हैं Dayashankar Mishra. Dayashankar Mishra का परिचय हो सकता है डिबेट्स में मेरी मुलाकात पहली बार हुई है, लेकिन मेरी चर्चाओं में आपने सुना होगा, बस्ती में बहुजन समाज पार्टी के प्रत्याशी घोषित हुए थे, चुनाव मैदान में आ चुके थे और बसपा लग रहा था वेंटिलेटर से उठ खड़ी होगी, लेकिन टिकट काट दिया गया। परिचय इतना ही नहीं है, Dayashankar Mishra 35 वर्ष, 35 साल भारतीय जनता पार्टी के लिए इन्होंने अपना दिया है और बस्ती में एक ईमानदार नेता की छवि इस दौर में अगर किसी की हो गिनी जाती है तो मेरे तमाम रिपोर्टर भी कहते हैं Dayashankar Mishra बड़े ईमानदार व्यक्ति हैं। इसलिए नहीं कि मेरे साथ बैठे हैं, आप हमें जानते हैं कि हम साथ बैठे व्यक्ति की भी आलोचना करते हैं खुल करके। मैं अब इनसे बात करूंगा, इंट्रोडक्शन थोड़ा लंबा हो गया। दयाशंकर जी, पहली बात मैंने पहले ही कहा बागी, ये बागी होना आज के दौर में बड़ी हिम्मत की बात है, इतनी हिम्मत कैसे आई?
हिम्मत कहीं बाजार में नहीं बिकती है। हिम्मत तो मैं छात्र राजनीति से ही उस हिम्मत को लेकर के ही चल रहा हूँ। जब मैं तिरानवे में छात्र संघ का अध्यक्ष हुआ तो उस समय चंद्रा स्वामी जी सोम यज्ञ कर रहे थे और उन्होंने मुझे बहुत लंबा ऑफर दिया। उन्होंने कहा कि आपको आदमी बना दूंगा। हमने कहा आदमी तो भगवान बनाता है, आदमी आप क्या बनाओगे? और मैंने उसको ठुकरा दिया। मैं विचारधारा के लिए लड़ता रहा। मैंने उनके कैंप में घुस करके नारा लगवाया था, देश का सबसे बड़ा चंद्रा स्वामी, चंद्रा स्वामी। मैं उस विचार से पैदा हुआ हूँ। मैं एक अध्यापक का पुत्र हूँ। मेरी नसों में उनका खून है, इसलिए मुझे कोई डर नहीं लगता किसी से।
डर नहीं लगता है किसी से, ये गौर करने वाली बात है। और इस दौर में बार बार रिपीट करता हूं, इस दौर में आपने लंबा वक्त भाजपा के लिए दिया, आखिर क्या निराशा हुई ये जानना जरूरी है। भाजपा के तमाम कार्यकर्ता हैं, मन में बड़ी उनके कुंठा है, बड़ी निराशा है, लेकिन बोलने की हिम्मत नहीं है। आखिर क्या भाजपा में चल रहा है, ये जो मोदी वाली भाजपा है?
भारतीय जनता पार्टी अपने विचारों सिद्धांतों से भटक चुकी है। भारतीय जनता पार्टी अमित शाह और मोदी जी की पार्टी हो गई है। जो सिद्धांत और विचार जो आ, संस्कारों को लेकर के पार्टी थी, हम लोग भारतीय जनता पार्टी में मोदी अमित शाह के कार्यकर्ता नहीं हैं। हम लोग हम लोग अटल बिहारी आडवाणी और जोशी जी के कार्यकर्ता हैं। जिस अटल बिहारी ने ये कहा था कि मैं पाप की सरकार, खरीदी हुई सरकार को चिमटे से भी नहीं छूना चाहता हूँ, मैं उस संस्कारों को लेकर के चलने वाला कार्यकर्ता हूँ। मैं कोई खरीद फरोख्त वाली पार्टी का कार्यकर्ता नहीं हूँ। और इस समय भारतीय जनता पार्टी जो खरीद फरोख्त के बल पर चल रही है, मैं उसका विरोध करता था, पार्टी में रह के भी करता था, और आज बाहर हूँ, उसका उसका विरोध तब भी मैं कर रहा हूँ।
जो खरीद फरोख्त की बात की दयाशंकर जी ने, हमारे परसों की चर्चा में जो डिबेट मिड डे मुद्दा मैं और ashokwankhede जी करते हैं, उसमें ये चर्चा आई थी। 106 के आसपास प्रत्याशी हैं जो भाजपा के नहीं हैं, यानी एक चौथाई प्रत्याशी आयातित हैं। और वो पार्टी जहां आज की तारीख में दुराचारी, व्यभिचारी और भ्रष्टाचारी, इन सब के लिए है, आइए डुबकी लगाइए और मोक्ष पाइए। भाजपा छोड़ा Dayashankar Mishra जी ने, भाजपा को कितना नुकसान पहुंचाएंगे ये उन्हीं से हम जानते हैं। क्या नुकसान होगा भाजपा को?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी का नुकसान क्या होगा ये तो चुनाव के बाद पता चलेगा, लेकिन भारतीय जनता पार्टी अगर ऐसे एक अच्छे सच्चे कार्यकर्ता को खोती जा रही है तो सबसे बड़ा नुकसान तो व्यक्ति का होता है। विचारधारा को ढोने वाला व्यक्ति ही विचार को, परिवार को बढ़ा सकता है। तो मैं तो ये नहीं कहता हूँ कि मैं पहाड़ तोड़ दूंगा, हिमालय की नदियों को ला करके धरती पर मैं कोई भागीरथ नहीं हूँ, लेकिन बस्ती में भारतीय जनता पार्टी हार रही है। और मैं ये भी नहीं कह रहा हूँ कि भारतीय जनता पार्टी का प्रत्याशी मुझसे तो मैं बहुजन समाज पार्टी में गया, और बहुजन समाज पार्टी में मैं पहली तारीख को मैंने भी नामांकन किया, पहली तारीख को भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी ने भी नामांकन किया और मुझसे पाँच दिन नहीं लड़ पाए चुनाव। छठे दिन मेरा टिकट बड़े स्तर पे कटवाया गया। <clears throat> मुझसे बड़े स्तर के भारतीय जनता पार्टी के नेताओं ने कहा मुझसे कि आप टिकट वापस कर दो। मैंने कहा किसी के साथ विश्वासघात नहीं करूंगा, चाहे मैं मर जाना पसंद करूंगा लेकिन विश्वासघात नहीं करूंगा। बहन जी ने मुझे टिकट दिया है, मैं उनके और अपने सम्मान की रक्षा के लिए कुछ भी करूंगा। मैं चुनाव लड़ूंगा और उसके लिए चाहे जो कुछ करना पड़ेगा वो मैं करूंगा। और इस बात को लेकर के मुझे शक हुआ कि जो है ये आ, कोई ना कोई षड्यंत्र चला जा रहा है, क्योंकि ऊंचे स्तर के लोग, जब अखिल भारतीय स्तर के लोगों ने मुझसे संपर्क किया और ये कहा कि जो है आप टिकट वापस कर दो, तो मैंने कहा ये तो लोकतंत्र के लिए भद्दा मजाक है और आपने कहा ऐसे कैसे दिया कि मैं टिकट वापस कर दूं। आपने मुझे कोई सम्मान नहीं दिया पैंतीस वर्ष में, और मुझे कोई अगर सम्मान दे रहा है, बहन जी ने मुझे टिकट दिया, तो आप ये कह रहे हो कि टिकट वापस कर दें, ये संभव नहीं है भाई साहब। और मुझ अपनी बात वापस लीजिए, मैं भारत मैं बहुजन समाज पार्टी का प्रत्याशी हूँ, लड़ूंगा और जीत करके संसद में जाऊंगा, तब आपसे मिलूंगा। तो ये सब बातें हुई, लेकिन उसके बाद उसी के दो एक घंटे डेढ़ घंटे बाद पता लगता है कि बहन जी के ऊपर ऐसा दबाव पड़ा कि बहन जी ने मेरा टिकट काटा और आकाश आनंद को सारे पदों से मुक्त कर दिया। ये भारतीय जनता पार्टी का चरित्र है कि लोकतंत्र में उनका विश्वास नहीं है, वो राजतंत्र की ओर जा रहे हैं और जनता को ये लड़ाई स्वतंत्रता की लड़ाई से कम नहीं है, इसलिए जनता को ये लड़ाई लड़ना चाहिए।
हमने खुलासा किया था। आज मेरे साथ Dayashankar Mishra बैठे हुए हैं और मैंने पहले कहा मेरी पहली मुलाकात है। ये खुलासा हमने किया था जब टिकट बदला गया था उसी वक्त कि ये टिकट दबाव में बदलवाया गया है, बस्ती की सीट भाजपा हार रही है बुरी तरीके से और Dayashankar Mishra की वजह से हार रही है, ये चर्चा किया था। आज ये बड़ा खुलासा कि ऊपर से फोन आए और फिर जब Dayashankar Mishra ने कंप्रोमाइज नहीं किया तो फिर टिकट कटवा दिया गया। अच्छा, एक और महत्वपूर्ण विषय, सांसद पे बात करना जरूरी है जब आपने चर्चा छेड़ दी है हरीश द्विवेदी की। ये वही हरीश द्विवेदी हैं, इन्होंने 19 में एक बार कहा कि सांसद चोरी न करे तो क्या करे। एक क्लिप आई थी और उस शायद दुर्भाग्य से वो क्लिप भी मेरे ही पास सबसे पहले आई और मैंने खूब चलाया। कुछ लोगों को लगा कि ये बस्ती के रहने वाले इसलिए चलाया, लेकिन हम तो समान भाव से चलाते हैं। तो बड़ा हंगामा सा हुआ। बस्ती में हरीश द्विवेदी पर एक बड़ा गंभीर आरोप है।
आरोप यह है कि पूरी भाजपा को उन्होंने नष्ट कर दिया, भाजपा में किसी नेता को उन्होंने सरवाइव नहीं करने दिया, सम्मान उसका नहीं रखा।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी के लिए वो कलंक है और वो अमित शाह वाली भाजपा का नेता है ना, इसलिए वो अटल बिहारी जी और आडवाणी जी के सिद्धांतों से बहुत दूर दूर से उसका कोई नाता नहीं है। उसने भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं के सम्मान के साथ खिलवाड़ किया है और वो राजनीतिक व्यक्तियों को तो कोई पचा पचा ही नहीं सकता है, उसको अपनी जेब का आदमी चाहिए, वो चाहे जिस पद पे हो। तो राजनीति में जब तक अच्छे लोग नहीं रहेंगे तब तक उस राजनीति में उस दल का उत्थान नहीं होता है और इसलिए वो तो कलंक है बस्ती में भारतीय जनता पार्टी के नाम पर। और भारतीय जनता पार्टी का कोई कार्यकर्ता उससे खुश नहीं है, कोई कार्यकर्ता लोग कराह रहे हैं और मैं उस कराह को लेकर के मैं उनसे अलग हुआ, मैंने उनसे बगावत का बिगुल फूंका। मुझे परिणाम चाहे जो मिला, मेरा टिकट काट दिया गया। मैंने अपने सभी कार्यकर्ताओं से, मैं तो कहा, हमने कहा लोगों से कि जो मेरे साथ बसपा में खड़े हुए वो कोई मलाई काटने के लिए नहीं आए थे, वो मेरे संघर्षों के साथी हैं और संघर्षों का साथी अंतिम चरण तक रहता है। मेरे साथ जो कार्यकर्ता आए थे वो मैं जहां रहूंगा वहां रहेंगे। इसलिए समाजवादी पार्टी आज जितने उत्साह के साथ लड़ रही है उसमें मेरा योगदान, आप जब हमारे प्रत्याशी से समाज, अब तो मैं समाजवादी का हो गया, मुझे लगा कि मैं अगर इसमें कोई निर्णय नहीं लेता हूं तो मैं शून्य हो जाऊंगा, इसलिए मैंने समाजवादी पार्टी की स्वीकार्यता सदस्यता ली कल और आज मैं जा रहा, चल रहा हूं। आप आगे देखिए कि क्या हुजूम है मेरे साथ, कितने लोग हैं मेरे साथ कि जो है जो मुझे मेरा हौसला बढ़ा रहे हैं और बस्ती की राजनीति राजनीति को एक करवट के रूप में, एक नई चुनौती के रूप में स्वीकार करके हम लोग बस्ती को ठीक से बस्ती में लोकतंत्र की स्थापना करेंगे और इससे लोकतांत्रिक कार्यकर्ताओं का मनोबल बढ़ेगा, राजनीतिक परिस्थितियों का निर्माण होगा और हम सब मिलकर के बस्ती को नया बस्ती बनाएंगे।
क्योंकि बातें कई बार दिल की बातें बहुत कम होती है, राजनीतिक व्यक्तियों से दिल की बातें कम हो पाती हैं, तो थोड़ी दिल की बातें जब हो रही हैं तो दो चार मिनट और हम लेंगे। <coughs> जो कल मेरे पास फोटो आई जो अखिलेश यादव की आपकी, इस व्यस्त कार्यक्रम में भी, इस चुनावी माहौल में आपको पता है व्यस्तता क्या होती है और पूरे पार्टी की कमान है, इस व्यस्त कार्यक्रम में भी अखिलेश यादव ने खुद आपके साथ आपकी ज्वाइनिंग को लेकर के वक्त निकाला, क्या बातचीत हुई?
देखिए, अखिलेश यादव धरती पुत्र के पुत्र हैं, इसलिए अखिलेश यादव नेता हैं।
उन्होंने मुझसे, उनके लोगों ने, जिला अध्यक्ष ने और सबने संपर्क किया। मैंने कहा दो तीन दिन का मुझको समय दीजिए, मैं कोई व्यक्ति नहीं हूँ, मैं एक प्रतीक हूँ और प्रतीक को कोई निर्णय लेने का अधिकार नहीं होता है। इसलिए मैं अपने समर्थकों से निर्णय लेने के बाद ही कोई किसी अंजाम में पहुंचूंगा। मैंने अपने समर्थकों से राय ली और निन्यानबे दशमलव नौ परसेंट लोगों ने कहा कि अध्यक्ष जी आपको कोई निर्णय लेना चाहिए और आपको समाजवादी पार्टी में जाना चाहिए। और इसलिए कि इस अहंकारी को के साथ उसका पतन करने के लिए आपको कोई ना कोई अस्त्र शस्त्र उठाना पड़ेगा। अगर उन्होंने बसपा में भी आपका टिकट कटवाया है तो आपको भी कुछ करना चाहिए। और इसलिए मैंने अपने कार्यकर्ताओं के सलाह पर मैंने समाजवादी पार्टी ज्वाइन की। अखिलेश यादव जी ने मुझे जो सम्मान दिया, सम्मान तो बहन जी ने भी मुझे दिया था। बहन जी ने भी जो जिस जो बहन जी सबसे पाँच सात मिनट मिलती हैं, एक घंटे तक मेरी चर्चा हुई थी उनसे और उनसे मेरी खाली राजनीतिक चर्चा हुई थी। इसलिए मैं बहन जी पर दोष नहीं देता हूँ। मैं बहन जी के ऊपर क्या दबाव है, अगर वो अपने उत्तराधिकारी को नहीं सुरक्षित रख सकती हैं तो मैं तो एक उनका एक कार्यकर्ता था। इसलिए मैं बहन जी के सम्मान के प्रति कभी मैं उनका आभार व्यक्त करता हूँ और बसपा के कार्यकर्ताओं का मैं सम्मान करता हूँ कि उन्होंने दस दिन में, पंद्रह दिन में जो मान सम्मान और प्यार दिया। जिस दिन मेरा टिकट घोषित हुआ उस दिन लोग कहते थे बसपा मरी हुई पार्टी है, और उसी दिन बसपा खड़ी हो गई और बस्ती में लो, सारे लोगों ने कहा जो लड़ेगा वो बसपा से लड़ेगा। तो मुझे तो बसपा ने सम्मान दिया, लेकिन अब भाई भारतीय जनता पार्टी का मैं पैंतीस साल सेवा किया हूँ। भारतीय जनता पार्टी मुझे उस सम्मान अब खुद सम्मान नहीं दे, दे रही है और दूसरे से के सम्मान को भी नहीं नष्ट करना चाहती है। इसलिए मैंने भारतीय जनता पार्टी को तिलांजलि दे दी। मैं भारत, मैंने कहा भारतीय जनता पार्टी में नहीं जाऊंगा, प्राण दे सकता हूं लेकिन भारतीय जनता पार्टी में नहीं जाऊंगा और कम से कम अमित शाह और Modi की भाजपा में नहीं जाऊंगा। मेरा ये संकल्प था, इसलिए मैंने उस संकल्प को पूरा करने के लिए समाजवादी विचारधारा को अपनाया है। मैं समाजवाद का पोषक बन करके और राष्ट्र की सेवा करूंगा।
देखिए, मैं कैमरामैन से कहूंगा हम एक सवाल लेंगे, लेकिन अभी जो हम चर्चा कर रहे थे, चर्चा हवा हवाई नहीं होती है। ये देखिए आप, ये, ये अभी समाजवादी पार्टी ज्वाइन करने के बाद पहली बार बस्ती की सीमा में घुस रहे हैं Dayashankar Mishra. ये जरा दिखाइए तस्वीर, अभी ये बस्ती की सीमा भी आई नहीं है, ये गोंडा, गोंडा में शायद है।
अभी गोंडा भी है।
और ये देखिए जरा चारों तरफ, मतलब आप यहाँ पर मैं देख करके बड़े-बड़े नेताओं और प्रत्याशियों का, और ये स्वतः स्फूर्त लोग हैं, ये कहीं किराए से नहीं आए हुए लोग हैं। ये, ये हालत है यहाँ पर। मैं यहाँ पर ज्यादा वक्त नहीं लूंगा, लेकिन बस एक सवाल मेरी जानकारी में आया कि जिस दिन आपने आपका टिकट कटा, रात के दो बजे तक चार पांच हजार लोग आपके घर पे थे।
ये तो सम्मान बस्ती की जनता ने मुझे दिया है और बस्ती की जनता का मैं ऋण अपने खून के एक एक कतरे से उतार कर उतारूंगा, ये आपको विश्वास दिलाता हूँ।
मैं मैं वक्त नहीं लूंगा, मैं मैं बस्ती मिल लूंगा आपसे, वक्त नहीं लूंगा। आप आप हाँ चलिए, ठीक है ठीक है, धन्यवाद धन्यवाद दर्शकों, धन्यवाद।